आटना जईबू की पटना जईबू की जईबू खैरूला में काहे जिलेवी के तरसे उबर की बाड़ा मजारस दूला में नमस्कार दोस्तों संगीत करा में फिर से आप सभी के स्वागत है मैं प्रकास महुर्या आएए आज हम सब एक बले सवर यादों का गीत सीखेंगे जो आप सभी के ही रिक्वेश्ट पर है तो आएए इस गाना को आज हम सब भार्मोनियम पर सीखते हैं किस परकार है तो सीखनेस पहले हम लोग जान लेते हैं कि इसमें सोर कौन-कौन सा यूज होगा और गाना का आश्र कहां बजेगा फिर इसको विस्तार में नोटेशन के साथ में समझते हैं तो आज मैं गाना प्ले करूंगा यहां से यह मेरा सा रहेगा एक दो तीन चारनी चौथी काली यह सा रहेगा तो सरगम का स्वरली पी क्या बनेगा इसको देख लेते हैं सारे गा मापा धा धापा महांगरे सा यानि इस सास लेकर के इस धह तक गाना बज जाएगा देखा जाए तो सारे के सारे सुद्ध स्वर लगेंगे और बहुत कौम स्वर में गाना बजएगा एक दो तीन चार पान छे छे स्वर में गाना कम्पलीट हो जाएगा और इतना दूर में गाना बज जाएगा हमने बता दिया कि सारा सुद सोर लगेंगे और इतना ही बजेगा तो इतना में आप सब अपनी मर्जी से भी गाना को ढूड सकते हैं और निकाल सकते हैं आगे पिछे सोर का इउज़ करके अब आईए इसको समझते हैं टेक लाइन में बेल्कुल सूलो में गुर्ण आते हुए चलता हूं देखिए फिर इस का नोटेसन देखते हैं गाना चालू हो रहा है यहां से पसे 1967 अだना जाइबू की पपकन सेखुकन अब हाथ की जैगू खैर लिए है है जिले बी काहर जटी लेन के तरसिल गुर की बाड़ा मजारस गुल्ला में तो इस परकार ये है अब आई ये पहले इसको नुट्र इस इतना का नुट्रेशन समझ लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं अब जो आटना बजरा है आटना जैबु की आटना जैबु की ऐसे हो रहा है पापा पाधा धाधा पाटना धापधा जैबु पामा की जैबु की जैबु पाधा पाधा खायरुला में मापा मगर एक खायरुला में काहें जिलेवी पाहली भार बोलेंगे एक बार काहें जिले भी, सारे मगरे, फिर बोलेंगे, काहें जिले भी के, काहें जिले भी के, ऐसा हो जाएगा, सारे मगर, सारे मगरे, ऐसा हो जाएगा, काहें जिले दीके सारे मगर रे तरसे लो तरसे लो गरे सा गोरिया सारे सा गोरिया बाड़ा मजा सारे रे बाड़ा मजा रस गुल्ला में अब यह जो रस गुल्ला बज़रा किसे बज़रा है रस गुल्ला में सारे के दबा के गौके लेके फिर सा पाना है रस गुल्ला में सारे गरेसा सारे गरेसा सारे गरेसा एक बार बिलकुल सुलों में देखिए फिर आगे बढ़ते हैं आतना जैबू की पतना जैबू की जैबू खैर उल्ला में काहें जिले भी काहें जिले भी के तरसे लुगोर की कि बारा मजा बारा मजा रस्त गुलु कि एक लाइन तो यह हो थिर बजाएंगे बारा मजा बारा मजा रस्त गुलु में बड़ा मजा रसगुला में पिया आएंगे इसको कैसे बड़ा मजा पधापा पधापा बड़ा मजा रसगुला में इसा बुलेंगे मामा पपाधा पधा फिर बड़ा मजा पधापा रसगुला में माप मगर सा रसगुला में माप मगर सा फिर काहे जिले लिके करसे लोगोर की बड़ा मजा रसगुला में तो उसका वोज नोटेस नम लगएगा जो अभी हम लोग लगाए अब इतना बजाते हैं तो समझे एक लाइन इसका कम्प्लीट हो गया अब इसी पर दूसरा सेम टू सेम लेडिस के आवाज में बजा हुआ है वो देख लेते हैं फिर अंतराब चलते हैं वो वो मैं बजा देता हुँ सेम टू सेम नोटेसन लगेगा जो भी हम लोग बजाए खचित वो है अरे आत ना जाईब न पट न जाए भी नहीं जाई भी ख़एरिंला में मेलामें जाके मेलामें जाके सोन पूर मेलामें जाके पूरे मेला में जाके उड़ाई विचाड़ हल जावानी के जुल्ला में ठीक अब उसी पर बच जाएगा अब लगेगा अंत्रा तो अंत्रा कि जर से चलू हो रहा है ओ भी चलू हो रहा है स्थासे कई से है उसको समझ लेते हैं तो गाना एक दम बेलकुल कम्पलिट हो जाएगा मेला में मेला में माजा न सोहर में माजा मेला में माजा न सोहर में माजा सोहर में माजा हूँ सोहर में माजा इतना कर नोटिशन पहले समझ लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं मेला में माजा न ऐसा हो रहा है मेला में मा जाना सारे रे गरे सारे मेला में सारे रे मा जाना गरे सारे सोहर में मा जा सोहर में ऐसा हो रहा है मा गरेगा स्तोहर में मा जा, मा जा, गरेगर सा, गरेगर सा अब पीछे से जो टेरी भरते हों कैसे बुलते हैं स्तोहर में मा जाना, स्तोहर में, स्तोहर में, मा जाना, स्तोहर में मा जा ऐसा हो जाता है इसका नुटे साम सारे रे सोहर में माजाना रेगरे सोहर में मागरे माजा माजा रेगरे सा अब फिर यहीं आ जाएंगे कैसे मेला में माजा मेला में माजाना ऐसा हो रहा है मेला में माजाना सोहर में माजा मेला में माजा मेला जो बज रहा है पापा मेला में माजाना धाधाप सोहर में पाधाधा माजा पामा अरे अरे नाही आरे नाही मामा पाधा माजा पामा ललचाने में मापा मगरे सा ललचाने में फिर कीनी बजे कीनी बजे आके कीनी बजे आके ऐसा हो रहा है सारे मगरे सारे मगरे तीनी बजे आके जगई है जगई है रेगर सा जगई है पतर की पतर की सारे सा सूतल सारे रहब गरे सा रहब खरिहाने में सारे मगरे सा रहब खरिहाने में तीन बजे आके जगई है फतर की शूतल रहब खरिहाने में तो इस प्रकार है देखा जाए तो इस गाना कम्प्लीट हो गया इसी पर सारा अंतरा बजा हुआ है तो मैं आसा करता हूँ कि आप सभी के समझ में आ गया होगा आप सभी इसको त्यार करें और इसका अनंद उठाएं फिर हम लोग अगले एक वीडियो में कुछ और ले करके मिलेंगे तब तो क्लिए नमस्कार धन्यवाद